हेलो नमस्कार, Gujarat Dragon Fruit Farm की यूट्यूब चैनल पे मैं निकुंज पानसुरिया आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम हैप्पी कस्टमर सीरीज की एक ऐसी वीडियो को कवर करने के लिए आए हैं जहां पे बहुत सारी चीज़ें हैं, जहां पे ड्रैगन भी है, जहां पे गवाह भी है, जहां पे आम का पेड़ भी है, जहां पे नींबू के पेड़ भी है और साथ में ऑर्गेनिक खेती भी है। वो जो किसान है ना, वो हमारी तरह यंगस्टर ही है, मतलब मेरी तरह। आप लोग कितनी उम्र के हैं मुझे नहीं पता है, ठीक है। वो एक यंग किसान है जो कि युवा किसान जो कि ऑर्गेनिक खेती कर रहा है, उसका और भी काम है वो साथ में कर रहा है, साथ साथ में वो ऑर्गेनिक खेती भी कर रहा है। तो आइए आज हम उन्हीं से जानेंगे कि रासायनिक खेती ऑर्गेनिक खेती के अंदर उनको क्या बेनिफिट दिख रहा है, ड्रैगन के अंदर ऑर्गेनिक चीज़ करने से उनको क्या बेनिफिट दिख रहा है, और वो स्पेशली यहाँ पे Morbi के Halvad अगल बगल के इलाके में है। तो Halvad जो है वो अभी दाड़म हो या तो गवा हो या तो ड्रैगन हो, बागायती पाक जो भी रहते हैं ना, उसका एक हब बनने जा रहा है। जैसे कच्छ है ना हमारा, वैसे ही एक Halvad भी हब बनने को जा रहा है। तो वो कैसे सक्सेस हुए है वो बात हम उन्हीं से जानेंगे ताकि आप लोग भी इसमें सक्सेस हो पाए। तो आइए हम उनसे मिलते हैं, उनसे कुछ बातें करते हैं। तो आइए, आप आइए और हमारे जो व्यूअर्स है उनको पहले अपना पूरा नाम बताइए, हमारी ये जगह बताइए कि कौन सी है।
मेरा नाम राजू चापाणी, ये अपना Halvad में आता है Kadyana गांव, वहीं पे मेरा फार्म है Sardar Farm, और यहीं पे मैं अपना Organic Farming कर रहा हूँ।
हम्म, ओके ओके। तो हमारे पास कौन कौन सी क्रॉप्स है, मुझे जितना मालूम था मैंने बता दिया, ठीक है। तो कौन कौन सी चीज़ें हम यहाँ पे उगाते हैं?
मेरे पास गावा है, अपना ये चीकू है, आम भी है और अपना ये Dragon Fruit भी है और नींबू भी है।
हम्म, ओके ओके ओके। तो हम ये सारी चीज़ें जो करते हैं, गवा, फिर चीकू, दाड़म, ठीक है, फिर ये भी है, ड्रैगन भी है हमारे पास, तो साथ में आप ऑर्गेनिक भी करते हैं। तो हमारे जो सारे व्यूअर्स हैं ना, उनको जाते जाते ये भी बताइएगा ऑर्गेनिक खेती के बारे में कि आपको क्या क्या बेनिफिट होते हैं, ठीक है। तो साथ में पहले मेरे को ये बता दीजिए कि ड्रैगन को लगाए हुए कितना समय हुआ और कितना फ़ायदा।
ये अपना 18 महीना हुआ है ड्रैगन लगाया हुआ, आज तक मैंने इसमें रासायनिक खाद कोई भी दिया हुआ नहीं है। हाँ, इसमें मैं अपना नीम का भी जो खोड़ आता है वो दे रहा हूँ, हाँ नीम केक, और अपना ये एड़ी मतलब वो एरंडी है उसका भी खोड़ देता हूँ।
ओके, हाँ हाँ, ओके, नीम केक बोलते हैं उसको, हाँ हाँ हाँ, एरंडी का, हाँ, okay,
और बाकी जो भी है वो मैं गौ आधारित अपना गौ कृपा अमृतम बैक्टीरिया, जीवामृत, हाँ, और पंचगव्य, D waste decomposer, यही चीज़ से ये अभी 18 महीना का हुआ है।
organic bacteria, okay okay. तो इतना आ, मतलब ग्रोथ जो है वो अठारह महीने का हमें इन्हीं सारी चीज़ों का, हमने कभी भी दवाई का प्रयोग नहीं किया है इसके अंदर।
नहीं नहीं नहीं
हाँ, तो आप देख रहे हैं इन्होंने अभी तक कोई भी दवाई का प्रयोग नहीं किया है। और पर्सनली भी आप अगर इनके फार्म पे आके देख के जाना चाहते हैं तो देख लीजिएगा, ड्रैगन के लिए यूज़ होने वाली कोई भी दवाई आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी।
आपके यहाँ, आप इनके यहाँ आपको मिलेगा क्या, जीवामृत मिलेगा, पंचद्रव्य मिलेगा, जो कि मैं देख के आया हूँ, ठीक है, वेस्ट डिकम्पोज मिलेगा, ऐसी ऑर्गेनिक की सारी चीज़ें आपको इनके फार्म पे यहाँ पे मिल जाएगी।
वेस्ट डिकम्पोज मिलेगा, गोबर का अमृत।
तो हमें इस साल कितने पोल हमने डाले हुए थे, ठीक है, और कितना प्रोडक्शन मिला?
अभी ये अठारह महीना का जो हुआ है वो मेरे पास दो सौ पोल है और उसमें एक पोल में तीन के जी के आसपास मैंने प्रोडक्शन लिया हुआ है।
हम्म ओके, तीन केजी के आसपास आपने प्रोडक्शन लिया है।
तीन के जी के आसपास
ओके, पूरा ऑर्गेनिक और तीन केजी के आसपास प्रोडक्शन लिया है। दूसरा, आपने आ, इसके बाद और भी कुछ farming किया था Dragon Fruit का, तो वो कितने टोटल पोल है आपके पास अभी?
मेरे पास अभी साढ़े पाँच सौ पोल है।
साढ़े पाँच सौ पोल इसके अलावा है।
हाँ, इसके अलावा
ओके, तो कितने में हमने ये प्रोडक्शन बेचा होगा आपने, और बेचने के लिए क्या किया था? क्योंकि Halvad है, Halvad के अंदर बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि ड्रैगन करना है, कैसे करना है, वो तो सॉल्व हो गया, चलो Rajubhai Chapani यहाँ पे आके देख के जान के जाएंगे। बेचा कहाँ पे वो आप उसको बताइए।
मेरा जो भी कस्टमर है वो मेरा फार्म से आके ही ले जाते हैं, ऑर्गेनिक बना रहा हूँ।
पर्सनली फार्म, सरदार फार्म, आप
हाँ, और तीन सौ रुपया के जी मेरा फ्रूट जा रहा है, तीन सौ रुपया के जी।
तीन सौ रुपये के जी यहाँ से निकल रहा है, तो कितना केजी हमें आपने बताया?
एक पोल में मैंने तीन के जी का एवरेज मिला है।
तीन केजी, तो दो सौ पोल है हमारे पास, ठीक है, छः सौ के जी निकला वो, और साथ में तीन सौ रुपये, नब्बे हज़ार से एक लाख रुपए का प्रॉपर बेनिफिट मैं बता सकता हूँ।
हाँ, दो सौ पोल, छः सौ के जी।
लगाने के समय पे खर्चा कितना हुआ होगा?
खर्चा एक पोल में छः सौ रुपया का खर्चा हुआ,
छः सौ रुपये, मतलब डेढ़ लाख का खर्चा, डेढ़ लाख का खर्चा करीब करीब हुआ होगा, डेढ़ से कम कम, ठीक है।
डेढ़ डेढ़ सौ
तो अभी तो समझो कि आपका आधा सिक्सटी परसेंट तो खर्चा निकल गया, और इस साल बाकी का भी निकल जाएगा, साथ में आपने ड्रैगन और लगा रखे हैं, ठीक है।
आधा पैसा तो निकल गया। हाँ, निकल गया निकल गया, हाँ निकल जाएगा। और लगा रखा है।
तो चलो ये ड्रैगन की बात हुई, हर रोज ड्रैगन नहीं जानते, इनकी और farming भी है, तो चलिए जल्दी से वो सारी farming भी हम जान लेते हैं। तो राजू भाई, आप ड्रैगन के अलावा गवा भी करते हैं, ठीक है, तो ये भी गवा जो है ये भी ऑर्गेनिक है या तो इसमें कुछ और डालते हैं आप?
ये भी हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है। मेरा फार्म पे आपको जो भी चीज़ मिलेगी वो रासायनिक रासायनिक मुक्त मिलेगी, पूरी हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक मिलेगी।
हाँ हाँ, ओके ओके, मतलब पूरी ऑर्गेनिक, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है। ओके, तो आपको ये लगाए हुए कितना साल हुआ और शुरू से ही आप ऑर्गेनिक पे कर रहे हैं? ये ग्रोथ जो दिख रहा है मुझे वो ऑर्गेनिक से ही हुआ है कि इसमें कुछ यूज़ किया था पहले?
आ, ये हंड्रेड परसेंट नहीं नहीं ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक से ही ग्रो हो रहा है।
ओके, और ये कौन सी ब्रीड है ये?
ये अपना ये ताइवान है, ताइवान वाइट है, ताइवान वाइट।
ताइवान वाइट, तो मैंने ज़्यादातर सुना है ताइवान पिंक के बारे में, तो ये वाइट जो है वो अकेले आपके पास है क्या है ये चीज़?
मैं ये ये मेरे पास ही है वाइट,
ओके, तो इसका खाने में स्वाद कैसा लगता है, मतलब पिंक से अलग है?
एकदम अपना पिंक से एकदम ये टेस्टी रहेगा, ये एकदम मीठा लगेगा।
ओके ओके, तो हम खा के देखते हैं कैसा होता है।
अपना अप, अपना बुजुर्ग है वो भी ये खा सकते हैं।
हाँ हाँ, बुजुर्ग व्यक्ति भी ये खा सकता है।
हाँ, वो भी खा सकते हैं।
तो भाई हम पक्का खाएंगे इस चीज़ को टेस्ट करके, आज तो बताएंगे कि भाई ताइवान पिंक खाया था उससे ताइवान पिंक वाइट कितना बढ़िया है, और दूसरा ये कि ऑर्गेनिक में ताइवान वाइट कितना बढ़िया है, ठीक है। तो आइए जल्दी से मैं खाता हूँ, आप देखिएगा, बहुत मज़ा आएगा। तो आइए, अभी हमें वो गवा मिल चुका है जो मैं तोड़ के खाना चाहता था। वाइट के अंदर बहुत ही बढ़िया, बहुत ही पका हुआ, देख सकते हैं आप यहाँ पे, अगर आपको दिख रहा है तो मैं कैमरामैन से कहूँगा थोड़ा जूम करके आपको दिखाने की कोशिश करें। ये जो है ना, अभी इसको मैं तोड़ के डायरेक्टली ही इसको अभी खाने वाला हूँ। तो वाइट ताइवान मैंने कभी नहीं खाया है, मैंने अभी तक पिंक ही खाया था। तो आइए इसका अभी टेस्ट करते हैं, ये कैसा लगता है मुझे भी मालूम नहीं है।
अभी ये थोड़ा मुझे एक आध दिन कच्चा लग रहा है, मेरे ख्याल से एक आध दिन बाद पकेगा ये, ठीक है। तो अभी इसका जो टेस्ट है ना वो वैसे तो मीठा ही लग रहा है और थोड़ी मिठास की कमी लग रही है कि एक आध दिन बाद अगर मैं खाता तो ये बहुत बढ़िया होता, ठीक है। ढूंढने की कोशिश करूंगा एक आध दिन बाद वाला मिल जाए तो वो भी खा के आपको दिखाऊंगा। बाकी अभी ये जो मैं खा रहा हूँ बहुत बढ़िया है और ऑर्गेनिक जो है ना इसकी एक अलग ही मिठास है। आ, मैंने जो अभी तक खाया है ताइवान पिंक, आ, मैंने एक फार्म में खाया था तो वहाँ पे जो इसका टेस्ट था वो ऐसा नहीं था, ठीक है। ऑर्गेनिक की एक अलग ही मिठास होती है। ये भाई जो है इनके पास ऑर्गेनिक मूंगफली भी थी, ठीक है, तो वो भी उन्होंने मुझे चखाई। हमारी नॉर्मल मूंगफली से उसकी मिठास कुछ अलग ही लेवल की थी और बता रहे थे कि भाई उसका जो सेलिंग है अठारह सौ रुपये ट्वेंटी के जी का हुआ है, वो यहाँ पे फार्म पे से ही लोग लेके जाते हैं, ठीक है। तो आप सोच सकते हैं कि कितना होता है। हम अगर ग्यारह सौ बारह सौ रुपये में बेचते हैं, हम जो अपना रासायनिक वाला करते हैं वो मूंगफली ग्यारह सौ बारह सौ रुपये की मन बेचते हैं, ठीक है, मतलब ट्वेंटी के जी बेचते हैं। इन्होंने यहाँ पे ऑर्गेनिक करके सत्रह सौ अठारह सौ पे निकाला है और वो बोल रहे थे कि तेल निकालते इसका तो कहता शायद तीन हज़ार पैंतीस सौ तक भी जा सकता था इस चीज़ का, ठीक है। तो आप भी ऑर्गेनिक पे जा सकते हैं, मूव कर सकते हैं। अगर कोई भी इंफॉर्मेशन की ज़रूरत पड़े तो राजू भाई से आप पूछ सकते हैं। ये जो जो चीज़ें करते हैं उसकी मैं सेपरेट अभी इसके साथ एक वीडियो डालूंगा, पूरा एक सेक्शन है उसका सात आठ मिनट का, तो आप देखिएगा ज़रूर। वो चीज़ देखने के बाद आपको कोई भी क्वेरीज आती है राजू भाई से जल्दी मिलिएगा। तो चलिए ऑर्गेनिक के बारे में उनसे जानते हैं। तो आज हम जो है ना यहाँ पे Rajubhai Chapani के फार्म पे खाली ड्रैगन के लिए तो नहीं आए हैं, या तो फिर खाली जामफल के लिए भी नहीं आए, गवा जो बोलते हैं उसके लिए भी नहीं आए। हम जो यहाँ पे आए हैं, हमें खास जो चीज़ खींच के लाई है ना वो एक ही है, गौ आधारित खेती। आप देख सकते हैं इनके यहाँ पे भी गाय है, छह सात गाय इन्होंने यहाँ पे रखी हुई है, ठीक है। तो जिनके पास गाय है ना वो ही ये चीज कर सकता है, गौ आधारित खेती, वरना खाली बोलने से कुछ नहीं होता। आप देख सकते हैं इन्होंने यहाँ पीछे जो ये भर के रखा हुआ है तो इसमें जीवामृत भी है, इसमें पंच गव्य भी है, फिर गौ अमृतम गौ अमृतम बैक्टीरिया से भी वो farming करते हैं, ठीक है।
पंचगव्य गौकुटा अमृतम।
तो वेस्ट डिकम्पोजर है, ऐसी काफ़ी सारी ऑर्गेनिक चीज़ें जो है वो उनसे खेती करते हैं। तो चलिए उन्हीं से बात करते हैं, उन्हीं से पूछते हैं कि भाई उन्होंने लगाया हुआ है ड्रैगन है, फिर मैंगो है, फिर जामफल है, ठीक है, गवा बोलते हैं, तो ये सारी चीज़ें उन्होंने लगा के रखी है, ठीक है। तो उनको गौ आधारित खेती करने से और रासायनिक खेती में क्या अंतर लगता है, उनको क्या बेनिफिट होता है, वो सारी बातें हम आज उन्हीं से जानेंगे। तो भाई हमें ये बताइए कि भाई आपने ये शुरुआत कब से किया था? पहले तो Organic Farming का जो शुरुआत हुआ वो आपने कब से किया?
शुरुआत मैंने दो साल से किया हुआ है और नेक्स्ट नेक्स्ट जैसे जैसे गौ आधारित खेती हम करते हैं वैसे वैसे नया नया आइडिया भी मिलता जाए क्या आगे हम करें।
हम्म हम्म
और जो गौ आधारित खेती से जो हम फल, कोई भी फल लेते हैं उसको मिठास से लेके वो एक नंबर बनती है और उसकी उसकी वैल्यू भी मार्केट में वैल्यू भी बहुत अच्छा रेट भी मिलता है।
ओके हम्म तो हम यहाँ, हाँ ओके, मतलब नॉर्मल जो चीज़ रहती है, नॉर्मल जो प्राइस पे हम बेचते हैं उससे भी अच्छे रेट में आपका बिकता है।
अच्छा अच्छा
तो हम यहाँ पे कौन कौन सी, मैंने तो पाँच छह चीज़ बताई, ठीक है, दो तीन चीज़ मुझे जो भी याद रही थी वो मैंने बता दी।
हम यहाँ पे कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें बनाते हैं जिससे हम Organic Farming करते हैं, जैसे जीवामृत है, वेस्ट डिकम्पोज है, तो ऐसी कौन-कौन सी ऑर्गेनिक चीज़ें हैं?
जो मैं तो पहली बात तो ये जीवामृत से स्टार्टिंग किया था, उसके बाद में मैंने पंचगव्य स्टार्ट किया और पंचगव्यों में अपना जो घी आता है और मक्खन आता है और अपना ये छाछ आता है और गौमूत्र आता है और अपना ये छाना गोबर आता है।
हम्म। ओके। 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 हम्म। ओके। ओके।
हाँ, वो साथ में मिक्स करके एक महीना तक उसको ज़मीन में डाट के रखना पड़ता है और वो एक महीना के बाद में वो स्प्रे के लिए भी यूज़ होता है और नीचे नीचे देने के लिए भी यूज़ होता है।
गोबर आता है, हाँ। डांट के रखना है। ओके। हम्म। ओके। ओके, तो उस चीज़ को आ, कैसे, मतलब किस रासायनिक चीज़ के साथ कंपेयर किया जा सकता है? मतलब फंगिसाइड है वो चीज़ को, कौन सा लिक्विड बनता है जो बनता है वो?
वो वो लिक्विड फंगस के लिए भी काम आता है और अपना जो कीटक है उसके लिए स्प्रे में भी काम आता है।
ओके। ओके।
उससे अपना जो ग्रोथ है वो एक्स्ट्रा हो जाता है, मतलब वो ग्लूकोज पौधे को एक ग्लूकोज की तरह बढ़ने लगता है।
ओके। ओके, मतलब ये फंगस कोई भी रहती है, हम फंगिसाइड जो छिड़कते हैं तो उसकी जगह आप वो पंचद्रव्य आपका छिड़कते हैं, तो आप उसको उसकी जो पद्धति है ना वो मेरे को बता दीजिएगा, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में या तो फिर यहाँ पे दे दूंगा ताकि ये लोग जो है ना वो ये बना पाए।
हाँ, कोई भी हाँ, कर सकते कर सकते
और ड्रैगन तो हम करते ही है, पर ये farming ये चीज़ भी हमें इन लोगों तक पहुंचानी है, तो वो लोग आपको कॉल करेंगे, उनको बता दीजिएगा कि क्या करना है, कैसे करना है।
हाँ हाँ हाँ, ओके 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 हम्म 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 ठीक है।
दूसरा आप क्या बनाते हैं?
वो गौ कृपा अमृतम बैक्टीरिया है।
गौ कृपा अमृतम बैक्टीरिया, तो वो आप कहाँ से लाए थे?
हाँ, वो गोपाल सुतारिया जी के पास चला है अहमदाबाद से।
गोपाल सुतरिया जी से आप अहमदाबाद से लाए थे, तो
हाँ हाँ, अहमदाबाद से। वो भी खेडूत को फ्री फ्री में दे रहे हैं।
गोपाल जी भी फ्री में दे रहे हैं, तो उसका क्या रहता है साइकिल, मतलब किस तरह से रहता है वो?
हाँ, गोपाल जी फ्री में। उसको एक लीटर लेके हम दो दो सौ लीटर का ड्रम में दो किलो गोल्ड रख के और सात दिन के लिए उसको डेली सुबह शाम हिला के वो रेडी हो जाता है सात दिन में।
हम्म। मतलब वो आप रोटेट करना पड़ेगा उसको पूरा, हाँ पंपिंग करना पड़ेगा उसका।
हाँ, रोटेट करना पड़ता है, पंपिंग करना पड़ता है।
ओके, तो दूसरे उसको मतलब कंटिन्यूअसली साइकिल चाहिए ना, आप तो लीटर एक लाए होंगे, ठीक है, तो फिर उसको आगे कैसे बढ़ाना है?
हाँ हाँ, आगे फिर उसमें से एक लीटर निकाल के और दूसरा दूसरा डब्बे में भी डाल के फिर वो भी 200 लीटर कंप्लीट हो जाएगा।
हम्म।
ऐसे जैसे अपना दूध में जो छाछ डालते हैं मेरवण के लिए, वैसे ही वो एक जात का मेरवण ही बन जाएगा।
ओके। ओके। ओके, हाँ हाँ। और दूसरी बात ये कि गौ अमृतम हम पूरा बारह का बारह महीना यूज कर सकते हैं या तो फिर धूप के दिनों में नहीं यूज करना है, ऐसा कुछ है?
नहीं नहीं नहीं, वो बारह का बारह महीना कोई भी फ्रूट है, साग भाजी है, सब्जियां है, किसी में भी कैसे भी करके छटकाव छटकाव भी करो, अपना चूसिया बुसिया मक्खी बक्खी कुछ भी नहीं आने वाली।
ओके। हम्म।
उधर आसपास में आपको मक्खी भी नहीं दिखाई देगी।
ओके। हाँ, वहां पे नहीं दिख रही, यहाँ पे थोड़ा बहुत है क्योंकि जीवामृत की वजह से वहां पे कुछ नहीं दिखाई दे रहा।
हाँ, यहाँ पे नहीं दिखाई देगी लेकिन वहां पे नहीं दिखाई देगी।
हाँ, तो दूसरा ये जैसे आप पंचद्रव्य बताया आपको फंगस को रिप्लेस करता है, तो ये चीज जो है गौ अमृतम बैक्टीरिया वो किसको रिप्लेस करता है?
वो अपना पौधे मूल लेके ऊपर रूट लेके ऊपर तक पत्तियां तक वो पूरा का पूरा उसका साइकिल मैनेजमेंट करती है।
रूट को। हम्म।
मतलब ज़्यादा ठंडी है तो उसको ठंडी से प्रोटेक्शन देगी, ज़्यादा गर्मी है तो गर्मी से प्रोटेक्शन देगी, और टोटली प्रोटेक्शन उसमें दिया हुआ।
ओके। ओके। हम्म।
वो अड़तालीस फोर्टी एट जात का उसमें बैक्टीरिया है।
हाँ,
हाँ,
48 टाइप्स का उसमें बैक्टीरिया रहता है। ये जो है ना वो पूरा राजू भाई अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं, ठीक है। अगर आपके पास इसमें ज्यादा नॉलेज है तो आप हमारे साथ शेयर कीजिएगा ताकि हम इस चीज को आगे से आगे और फार्मर तक शेयर कर पाए, बराबर।
और ज़्यादा ज़्यादा हम धन्यवाद देंगे गोपाल भाई इटालिया, गोपाल भाई को, सुतारिया को, उसने हर खेडूत के घर में ये पहुंचा दिया है।
हाँ हाँ, गोपाल भाई सुतारिया को ये पहुंचा दिया। और हम भी आज लेके जाने वाले हैं। वैसे हम महाअमृतम बैक्टीरिया जो है, गौअमृतम बैक्टीरिया, उसके ऊपर नहीं गए थे अब तक, पर आज से हम भी यहाँ से लेके जा रहे हैं, इनसे मदर प्लांट लेके जा रहे हैं। इन, इनके पास अभी मदर प्लांट रेडी हो चुका है, तो इनसे हम अभी मदर प्लांट लेके ही जा रहे हैं, ठीक है। हम भी अपने फार्म पे यही चीज़ करेंगे। तो आप इसके अलावा ऑर्गेनिक के अंदर और कुछ करते हैं, मतलब क्या क्या चीज़ें आप और भी यूज़ करते हैं?
यू, यूज में तो सब यही है, ये इतनी चीज़ यूज आप कर लो तो कुछ और यूज करने की ज़रूरत ही नहीं है।
ओके, हाँ, मैं ये पूछना भूल गया कि जैसे हम रासायनिक दवाइयाँ यूज़ करते हैं, ठीक है, तो उससे कितना कम खर्चे में हमारा ये चीज़ होता है?
ये अपना जो मोदी साहब कह रहे हैं कि जीरो बजट खेती, खेडूत की खेडूत की आमदनी डबल करनी है तो डबल करनी है, एक तो गाय रखनी पड़ेगी, एक तो ये करना पड़ेगा, तभी जाके खेडूत सुखी होगा, बाकी नहीं होने वाला।
ओके, हाँ हाँ, ओके, हाँ हाँ, मतलब
रासायनिक में एक लीटर का हजार रुपया से कम किसी का रेट नहीं है, कोई भी प्रोडक्ट लो आप, और ये मुफ्त में हो रहा है।
हाँ, वो बात है, हाँ, मुफ्त में हो रहा है, मतलब एक गाय होनी चाहिए।
हाँ, दो दो के जी गुड़ से ये सब और दो गाय से हो रहा है।
हाँ, मतलब गाय की सेवा भी होगी, अपनी खेती भी होगी, तो ये साथ में मिलके करने वाली चीज है, गाय का साथ लेके अपनी खेती को आगे बढ़ाने की चीज है। सही बोल रहा हूँ राजू भाई मैं?
ओके ओके,
ओके, तो आप ऑर्गेनिक खेती के बारे में हमारे कोई व्यूअर्स है उनको कुछ कहना चाहेंगे?
बस सब अपना व्यूअर्स है वो ऑर्गेनिक खेती की तरफ दस परसेंट से चालू करिए और सौ परसेंट तक जाइए, आपको हंड्रेड परसेंट इसमें रिजल्ट मिलेगा मिलेगा मिलेगा।
अगर आपको कोई दिक्कतें होती है ना तो राजू भाई आपको सारी इन्फॉर्मेशन देंगे इसके बारे में।
हाँ
नंबर मैं दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन के अंदर जाइए, चेक कर लीजिए, तो वो आपको कोई भी चीज़ रहेगी ड्रैगन, ड्रैगन के बारे में, ऑर्गेनिक कैसे करना है या तो फिर ऑर्गेनिक दवाई या ऑर्गेनिक खाद कैसे अपनी खेती के अंदर डालनी है, वो राजू भाई आपको सारी इन्फॉर्मेशन देंगे। तो राजू भाई, मैंने ये सुना है आपसे कि भाई आपका ट्रांसपोर्ट का एक भी एक बिजनेस है, आप Morbi के अंदर है और आप वैसे तो आप युवा वर्ग से है, तो मेरे मुझसे थोड़े बहुत बड़े हुए, ठीक है। तो दूसरा ये कि हम तो एक युवा वर्ग है, तो ऑर्गेनिक खेती के अंदर जाना, ठीक है, तो शुरू शुरू में हमें दिक्कतें हुई होगी क्योंकि हमारा तो पहले विषय ही नहीं था, हम ट्रांसपोर्ट में है, ठीक है।
हाँ,
आप तो कैसा रहा आपके लिए वो स्टार्टिंग का दिन जो था, शुरुआत के दिन जो थे वो?
शुरुआत में थोड़ा दिक्कत भी हुई, लेकिन ऐसी भी दिक्कत नहीं थी कि हम कुछ ना कर सके।
हम्म, ओके,
स्टार्टिंग हमने दो गाय से स्टार्ट किया था, अभी मेरे पास पांच यहाँ पे है, पांच मेरे दूसरे फ्रेंड के पास दिया हुआ, मैंने दी हुई है, और जिस टाइम ज़रूरत होती तब लेके आ जाता हूँ मैं उधर पे।
ओके, ओके, हम्म, ओके,
ये जो भी हम खाद तैयार करते हैं वो खाद हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देने वाला है।
हम्म, ओके,
कोई केमिकल वाला खाद आपको ऐसे गारंटी नहीं देगा कि ये काम इतना परसेंट करेगा, लेकिन ये खाद जो हो रहा है वो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट के साथ में आपको खड़ा करेगी।
ओके, मतलब आपके शुरुआती दिनों में थोड़ी बहुत तकलीफें थी, पर अभी आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है और आपका एक्सपीरियंस लेवल है वो बहुत ही हाई हो चुका है।
तकलीफें रही बहुत बहुत बहुत।
तो हमारी ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का खूब खूब धन्यवाद। इस वीडियो में हमने आपको बताया कि Organic Farming कैसे होती है, क्या-क्या फ़ायदे होते हैं उस चीज़ के, कैसे उस चीज़ को बनाया जाता है। उसको अगर आगे डीप में जानना चाहते हैं तो मैं नीचे नंबर दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन के अंदर चेक करिए आप, वहाँ पे आपको Rajubhai Chapani का नंबर मिल जाएगा। तो वहाँ से आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस चीज़ के बारे में मिल जाएगी। तो पर्सनली जाइए, वहाँ पे जाके उनको कॉल करिए, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Dragon Fruit के बारे में भी जाना हमने कि क्या क्या फ़ायदे होते हैं ऑर्गेनिक के करने से और क्या उनको मिला ऑर्गेनिकली Dragon Fruit की खेती करने से। गवा में भी जाना हमने कैसे फ्रूट की मिठास रहती है, ठीक है। तो अगर आप हमारी ऐसी वीडियोस और देखना चाहते हैं तो जल्दी से नीचे जाइए, हमें सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, अगर अच्छी ना लगे तो इसको डिसलाइक कर देना, पर दोनों ही केसों में सब्सक्राइब करना ना भूले और घंटी बटन दबाना ना भूले, क्योंकि Dragon Fruit के बारे में और नई नई farming के बारे में हम आगे से आगे और भी और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो डालना चाहते हैं, ताकि हम आप तक ऐसी अच्छी और नई वीडियो पहुंचा सके। आपका यही प्यार हमारे लिए मोटिवेशन है। तो देखते रहिएगा हमारी चैनल, हमारा यूट्यूब चैनल, हमारी ये वीडियो देखने के लिए thank you so much friends.